कारगिल युद्ध में भारत को मिली जीत के आज 22 साल पूरे होने की खुशी में देश भर में जश्न मनाया जा रहा है। आज का दिन भारतीयों के लिए बेहद अहम है। यह दिन पाकिस्तान के धोखे और भारतीय सैनिकों के शौर्य की गाथा तथा बलिदान का प्रतीक है। आज विजय दिवस है। यह कारगिल युद्ध में शूरवीरों के सर्वोच्च बलिदान को याद करने का दिन है। 22 साल पहले आज ही के दिन सेना ने कारगिल में पाकिस्तान को करारी शिकस्त दी थी। 26 जुलाई 1999 को भारतीय रणबांकुरों ने पाकिस्तानी सैनिकों को खदेड़ते हुए कारगिल की पहाड़ियों पर तिरंगा लहराया था। जम्मू कश्मीर के कारगिल जिले की ऊंची चोटियों पर पाकिस्तानी सैनिक और घुसपैठियों को मुंह तोड़ जवाब देने में जुटे भारतीय जाबाजों के सामने कई तरह की मुश्किलें थी। पाकिस्तानी सैनिक ऊंची पहाड़ियों पर चौकी बनाकर बैठे थे, लेकिन भारतीय जवानों ने हार नहीं मानी। हमारे जवानों ने अपने अदम्य साहस का परिचय दिया और जाबाजी से युद्ध लड़ते हुए दुश्मन को खदेड़ दिया। कारगिल की ऊंची पहाड़ियों पर करीब 60 दिन तक चले युद्ध में भारतीय सेना के जज्बे के सामने पाकिस्तानी सैनिकों ने आखिरकार घुटने टेक ही दिए थे। पाकिस्तान के तत्कालीन सेना प्रमुख जनरल परवेज मुशर्रफ ने कारगिल में घुसपैठ करवाई थी। पाकिस्तानी सेना और घुसपैठियों ने कारगिल की ऊंची चोटियों पर कब्जा कर लिया था। स्थानीय चरवाहों के जरिए घुसपैठ की जानकारी मिलने पर भारतीय सेना ने 3 मई को ऑपरेशन विजय की शुरुआत की थी। 11 मई से इस युद्ध में भारतीय वायुसेना भी शामिल हो गई थी। वायुसेना ने लड़ाकू विमान मिराज, मिग 21, मिग 27 और हेलीकॉप्टर ने पाकिस्तानी घुसपैठियों की कमर तोड़कर रख दी थी। 18,000 फीट की ऊंचाइयों पर कारगिल का यह युद्ध तकरीबन 2 माह तक चला, जिसमें 527 वीर सैनिकों की शहादत देश को देनी पड़ी। 1300 से ज्यादा सैनिक इस जंग में घायल हुए। पाकिस्तान के लगभग 1000 से 1200 सैनिक की इस जंग में मौत हुई। भारतीय सेना ने अदम्य साहस से जिस तरह कारगिल युद्ध में दुश्मन को खदेड़ा, उस पर देशवासी को गर्व है। यह सैन्य ऑपरेशन 26 जुलाई यानी आज के दिन समाप्त हुआ था। BCN news के लिए अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।